इंदोर नगा निगम ने सौचता के बाद अब हर्याली के छेतर में नमबर वन बनने की तैयारी शुरू कर दी है जिसके तहट पेडों का अधार काड बनाया जाएगा दरसल नगरनिगम ने स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत शेहर में पेडों की जियो टेगिंग की है यह प्लानिंग की शुरूआती दौर में पित्र परवत, नहरु पार्क और अन जगाओं पर पेडों की जियो टेगिंग करवाई जाएगी जो आनलाइन सॉफ्ट्वेर के जरी अपडेट होगा ये सॉफ्ट्वेर ये बताएगा कि शहर में कुल कितने पेड़ हैं इसके पहले चरण में दो लाग पेड़ों की टेगिंग करने का लक्ष रखा गया है जिसमें 15 से 30 सेंटिमीटर या उतसे उपर के पेड़ों को शामल किया जाएगा जिसे आम जनता की तरफ से काफी सराहा जा रहा है आज के दोजार चार पांच में उधर पित परवत पे अपने बुजुर्गों की याद में पेड़ लगाए गए थे जो आज उनकी वो गिरोथ आप जाकर के वहाँ चेक कर सकते हैं सारी मिलती है और सिस्टम पे वो वरवर मिलते हैं उसी परकार का ये सिस्टम है तो इन दोनों समस्याओं को जियान में रखते हुए हम लोगों ने एक जो टेंडर निकाला है उसमें हम लोग एक कोशिश कर रहे हैं कि जितने भी इन दोर में पेड़ हैं लगबग जो हमारा अनुमानीत आकड़ा है लगबग दो लाग के आसपास हैं उन सभी की हम लोग गड़ना करा रहे हैं कि कौन-कौन से एरिया में, किस वार्ड में, किस रोड पे, कितने-कितने पेड़ हैं, साथ में उस गड़ना में संख्या के अलावा किस वेराइटी के पेड़ हैं, वो भी हम लोग उस गड़ना में शामिल कर रहे हैं, उनका हम लोग एक प्रापर जो है डिजिटल डेटावेस बनाएंगे सभी की जियो टेगिंग होगी और सभी की इसके बाद क्यों आर्काडिंग होगी